हेलो गाइस, मैं हूं साहिल और आप देख रहे हैं NEET NCERT PCB. और ये वीडियो एक क्विक रिवीजन वीडियो है the living world का। इसमें मैंने दो हाइलाइटर का यूज़ किया है, येलो और ब्लू। येलो से मैंने उन चीज़ों को हाईलाइट किया जो पिछले दस सालों में पूछी गई हैं NEET में, जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उन चीज़ों को हाईलाइट किया है। और ब्लू हाईलाइट, ब्लू कलर के, ब्लू कलर से मैंने उन चीज़ों को हाईलाइट किया जो जिनके पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। और कुछ चीज़ों को मैंने अंडरलाइन भी किया है, कुछ इंपॉर्टेंट लाइन को। आप जानते ही हैं कि NEET में सत्तर से अस्सी क्वेश्चन सेम एनसीईआरटी से ही पूछे जाते हैं। तो चलिए हम Living World की क्विक रिवीजन करते हैं। तो ये पैराग्राफ दे रखा है अर्नस्ट मेयर के लिए। यहाँ से दो चीज़ें पूछी गई हैं NEET में। इनको उपाधि दी गई थी the Darwin of twentieth century Ernst Mayr को। और इन्होंने बायोलॉजिकल स्पीसीज़ की डेफिनेशन दी थी अर्नस्ट मेयर ने। तो ये सवाल पूछा गया था NEET में। तो चलिए चैप्टर की तरफ बढ़ते हैं। तो चैप्टर में चार टॉपिक में डिवाइड किया गया। तो जो लास्ट के दो टॉपिक हैं, टैक्सोनॉमिक कैटेगरी और टैक्सोनॉमिकल एड्स, ये दोनों इम्पोर्टेंट, ये इम्पोर्टेंट है NEET के लिए। यहाँ से ज़्यादातर क्वेश्चन पूछे जाते हैं NEET में। तो यहाँ पर कुछ लिविंग बीइंग के यूनिक फीचर दे रखे हैं, जैसे कि growth, reproduction, ability to sense environment. तो ग्रोथ के जो करेक्टरिस्टिक होते हैं वो दो होते हैं, increase in mass, increase in number. फिर नीचे आते हैं जो प्लांट होते हैं वो अपनी लाइफ स्पैन में सेल डिवीजन करते रहते हैं और उनकी ग्रोथ कंटिन्यूसली होती रहती है। उसके बाद नीचे आते हैं जो माउंटेन्स होते हैं, बाउल्डर्स एंड सैंड माउंट्स, वो भी ग्रो करते हैं क्योंकि उनके ऊपर एक्यूमुलेशन होता है मटेरियल का, उन पर परत जमती रहती है टाइम टू टाइम, तो इस तरह वो ग्रो करते हैं। फिर यहाँ से क्वेश्चन पूछे गए हैं कि रिप्रोडक्शन के टॉपिक से कि फंगी किस तरह मल्टीप्लाई करती है, तो एसेक्सुअल स्पोर से। ईस्ट और हाइड्रा में क्या होता है, बर्डिंग होता है। फिर प्लेनेरिया पूछा गया NEET में, प्लेनेरिया फ्लैटमोर में क्या होता है, तो ट्रू रिजनरेशन के जरिए वो अपना रिप्रोडक्शन करता है। फिर ये पूछा गया था जी फंगी हो गया, फिलामेंटस आल्गे, प्रोटानमा ऑस्मोसिस, ये इजीली मल्टीप्लाई करते हैं फ्रेगमेंटेशन के जरिए। फिर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरिया हो गए, यूनिसेलुलर आर्गे, अमीबा हो गई, तो इनमें रिप्रोडक्शन होता है और ग्रोथ होती है और सिमनम्स होते हैं, मतलब एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो ये पूछा गया है NEET में ये तीनों क्वेश्चन। फिर आता है जी कौन कौन से ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस नहीं करते हैं, जैसे कि mule, fertile worker bee, infertile human couples. तो ये क्वेश्चन आ सकता है NEET में।
फिर आता है हमारे शरीर में जो भी मेटाबॉलिज्म होता है, जो sum total of all chemical reaction occurring in our body is metabolism, उसको हम मेटाबॉलिज्म बोलते हैं। तो ये cellular organisation of a body is defining feature of life form, ये इंपॉर्टेंट लाइन है, NEET में पूछी जा सकती है, आप ध्यान रखिएगा। फिर आते हैं नीचे, ये क्वेश्चन पूछा गया था कि कॉम्प्लिकेटेड फीचर कौन सा होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, तो ये होता है अपने इन्वायरमेंट और सराउंडिंग को सेंस करना और सेंस करने की एबिलिटी होना, ये यूनिक फीचर है यूनिक लिविंग ऑर्गेनिज्म का। और रिस्पॉन्ड करना अपने इन्वायरमेंट स्टिमुली के के खिलाफ। जो प्लांट रिस्पॉन्ड करते हैं एक्सटर्नल फैक्टर के, जो कि हैं लाइट, वाटर, टेम्परेचर, ऑर्गेनिज्म और पॉपुलेशन, पोल्यूटेंट्स। तो ये पूछा गया है NEET में, आप ध्यान दीजिएगा इस पर। जो फोटो पीरियड होता है वो भी अफेक्ट करता है रिप्रोडक्शन को सीजनल ब्रीडर और प्लांट और एनिमल्स में, यह पूछा जा चुका है NEET में। फिर आता है human being has self consciousness, यही प्रॉपर्टी होती है ह्यूमन बीइंग की। फिर नीचे चलते हैं, यहाँ पर एक क्वेश्चन पूछा गया था कि NEET में कि जो नंबर ऑफ स्पीसीज है जो कि डिस्क्राइब हो चुकी हैं वो कितनी है, तो वो है सत्रह से अठारह लाख। ध्यान दीजिएगा इस पर, ये NEET में पूछा गया है। फिर यहाँ पर ये नोमेनक्लेचर दे रखा है, प्रोसेस होता है किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को उसका एक वर्ल्ड वाइड नेम की जो नेमिंग की जो प्रोसेस होती है उसको हम नोमेनक्लेचर बोलते हैं। फिर यहाँ पर दो बुक नेम दे रखे हैं जो NEET में पूछे गए हैं, I C B N, I C Z N, international code for botanical nomenclature, international code of zoological nomenclature. तो बायोनोमियल नोमेनक्लेचर किसने दिया था? कार्लस लीनियस ने। तो ध्यान दीजिएगा इस पर, ये साइंटिस्ट थे कार्लस लीनियस, इन्होंने ही बायोनोमियल नोमेनक्लेचर की शुरुआत की थी। फिर होता है साइंटिफिक नेम। साइंटिफिक नेम के दो कंपोनेंट होते हैं, जेनरिक नेम और स्पेसिफिक एपिथेट। ये भी इंपॉर्टेंट है, NEET में पूछा जा सकता है। जो फिर होता है मैंगो का साइंटिफिक नेम क्या होता है? मैग्नीफेरा इंडिका। यहाँ पर ये चार रूल दे रखे हैं कि साइंटिफिक नेम कैसे लिखा जाता है। तो जो बायोलॉजिकल नेम होते हैं, साइंटिफिक नेम जिन्हें हम बोलते हैं, वो लैटिन ओरिजिन होता है, इसलिए हम उन्हें इटैलिक में लिखते हैं। दूसरा रूल है, जो पहला वर्ड होता है वो जीनस को रिप्रेजेंट करता है और सेकंड कंपोनेंट स्पीसीज को। तीसरे रूल में लिखा गया कि हम अगर उसे हाथ से लिखते हैं साइंटिफिक नेम तो हम उन्हें सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं, अगर हम प्रिंट करते हैं तो इटैलिक में लिखते हैं।
ताकि ये इंडिकेट कर सकें कि वो लैटिन ओरिजिन से हैं। फिर चौथा रूल ये है कि उसमें जो जीनस का वर्ड होता है वो कैपिटल होता है और स्पीसीज स्मॉल लेटर होती है। मैग्नीफेरा इंडिका लीनियस, इसमें दिखाया गया कि लीनियस क्या डिस्क्राइब करता है कि ये लीनियस द्वारा साइंटिफिक नेम दिया गया है। फिर नीचे क्लासिफिकेशन है, किसी भी पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म को एक ग्रुप में इजीली ऑब्जर्वेबल करैक्टर के बेस पर हम रख देते हैं किसी भी ग्रुप में, उसे हम क्लासिफिकेशन बोलते हैं। फिर यहाँ आते हैं, लीनियस ने एक किताब दी थी सिस्टेमा नेचुरा, ये NEET में पूछा गया है। फिर आती है टैक्सोनॉमिक कैटेगरी, यहाँ से NEET में बहुत से क्वेश्चन पूछे गए हैं और पूछे जा सकते हैं, तो चलिए शुरुआत करते हैं। जो टैक्सोन होता है वो यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन होता है, ध्यान रखिएगा, NEET में पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर टैक्सोनॉमिकल कैटेगरी दे रखी है सात, किंगडम, फाइलम, प्लांट के लिए डिवीजन हो जाता है, फिर आता है क्लास, ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीसीज। फिर उसके नीचे आता है species, Solanum tuberosum potato, Panthera leo lion, ये एग्जाम्पल आपको याद करने हैं। जो ह्यूमन बीइंग है उनका साइंटिफिक नेम है होमोसेपियंस, NEET में पूछा गया है ये, आप ध्यान रखिएगा इस बात को। फिर आता है जीनस, इसमें एग्जाम्पल दे रखे हैं सोलानम, लोयन का दे रखा है पैंथेरा लियो, लेपर्ड है पैंथेरा पार्डस और टाइगर का है पैंथेरा टाइग्रिस। ये तीनों आपको याद करने हैं। फेलिडे में ओ, फैमिली में दे रखा है कि सोलानम, पेन, पेटूनिया और धतूरा एक ही फैमिली के अंडर आते हैं, सोलानेसी, ये आपको याद रखना है। और जो डॉग और कैट के लिए फैमिली है वो है फेलिडे और कैनिडे, ध्यान दीजिएगा इस बात पर। फिर आपको ये इम्पोर्टेंट लाइन है, ये आपको याद करनी है, देख लीजिएगा। यहाँ पर ये का डिवीज़न क्या होता है, जो डिवीज़न होता है प्लांट के लिए हम यूज करते हैं, तो ये NEET में पूछा गया है। और ये टैक्सोनॉमिकल हिराचरी दे रखा है, तो इसकी सीक्वेंस पूछ लेते हैं NEET में, तो ये पूछा भी गई है एक दो बार, तो आप इसको सीक्वेंस याद कर लेना। इसको याद करने के लिए एक ट्रिक भी है, ऊपर से है किंगडम के लिए कीप पॉट क्लीन और फैमिली गेट सिक, आप ध्यान दीजिएगा इस पर। फिर ये टेबल है जिसमें जीनस, फैमिली और ऑर्डर क्लास दे रखा है, किस फाइलम से ये रिलेटेड है ये दे रखा है। तो हाउस फ्लाई, मैंगो और वीट के लिए दे रखा है और मैन के लिए। तो आपको इनका नाम, साइंटिफिक नेम और ये सारे फैमिली और इनका ऑर्डर भी याद करना है। NEET में पूछे गए हैं और यहाँ से हर साल एक क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर आता है टैक्सोनॉमिकल एड्स।
किन किन एड्स के ज़रिए हम ऑर्गेनिज्म को, उनके क्लासिफिकेशन को हम जान सकते हैं या फिर स्टडी कर सकते हैं, तो उसे हम टैक्सोनॉमिकल एड्स बोलते हैं। तो पहली, पहला है हर्बेरियम। इसमें क्या होता है कि हम स्टोर करते हैं प्लांट के स्पेसिमेन को, जो कि सूखे हुए होते हैं, दबाए हुए होते हैं और प्रिजर्व होते हैं सीट के अंदर। तो इस सीट के ऊपर कुछ चीज़ें लिखी हुई होती हैं जो कि NEET में पूछी गई थी। तो क्या लिखा हुआ था, डेट होती है इस पर, प्लेस ऑफ कलेक्शन होते हैं, कहाँ से लिया गया था, इसका इंग्लिश का नाम होता है, लोकल नेम होता है और बॉटनिकल नेम होता है, और ये किस फैमिली से है प्लांट ये लिखा हुआ होता है, और किस बंदे ने ये कलेक्ट किया था स्पेसिमेन वो लिखा हुआ होता है। तो एक क्विक रेफरल सिस्टम है किसी भी स्टडी के लिए, तो ये NEET में पूछा गया है हर्बेरियम के लिए। फिर आते हैं बॉटनिकल गार्डन्स, जहाँ पर जिंदा प्लांट होते हैं रेफरेंस के लिए। बहुत सारा, बहुत बड़ा एक एरिया में हम बहुत सारी प्लांट की स्पीसीज उगाते हैं जो बहुत दूर दूर के एरिया में पाए जाते हैं, उनको एक ही गार्डन में उगाते हैं, तो बॉटनिकल गार्डन कहलाता है। और हर प्लांट पर एक लेबल लिखा होता है जिस पे बॉटनिकल और साइंटिफिक नेम होता है और उसकी फैमिली होती है। तो ये चार एग्जाम्पल दे रखे हैं बॉटनिकल गार्डन के, तो ये NEET में पूछे गए थे। क्यू इंग्लैंड में, Indian botanical garden Howrah India में, और national botanical research institute Lucknow India में। फिर आता है म्यूजियम। ये इसमें हम प्रिजर्व प्लांट और एनिमल स्पीसीमेन को स्टडी और रेफरेंस के लिए रखते हैं म्यूजियम में। इसमें कलेक्शन स्केलेटन का भी हम करते हैं। फिर आता है जूलॉजिकल पार्क, जिसे हम जू बोलते हैं। तो इसमें एक इम्पोर्टेंट है कि जो भी एनिमल है हम उसको उसका ही नेचुरल हैबिटेट देते हैं जू के अंदर, तो ये इम्पोर्टेंट दी गई है लाइन, याद देखिएगा। फिर आता है कि इसमें तीन चीज़ें पूछी गई हैं अब तक NEET में। पहली है कपलेट, तो constant contrasting character generally in pair called couplet, तो याद रखिएगा। फिर आता है lead, each statement in key is called lead, तो ये क्वेश्चन पूछे गए हैं NEET में। Key are generally analytical in nature, analytical होती है, तो ये NEET में पूछा गया है, तो याद रखिएगा ये तीनों चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं की के अंदर। फिर आते हैं ये चार कैटेगरी दे रखी हैं, फ्लोरा, मैनुअल, मोनोग्राफ और कैटलॉग, जो कि हमें स्टडी और रेफरेंस के लिए मदद करती हैं। फ्लोरा के अंदर क्या होता है कि एक actual account of habitat and distribution of plant of a given area, एक गिवन एरिया के अंदर कौन कौन से प्लांट पाए जाते हैं और उनका डिस्ट्रीब्यूशन कहाँ कहाँ है, तो वो बताता है फ्लोरा।
ये हमें एक इंडेक्स प्रोवाइड करता है कि किस एरिया में कौन कौन से प्लांट स्पीसीज मिलती हैं। फिर आता है मैनुअल्स। इंफॉर्मेशन देता है हमें identification of name and species found in an area, कि एक स्पीसीज एक एरिया के अंदर, पर्टिकुलर एरिया के अंदर कौन कौन सी स्पीसीज पाई जाती हैं। फिर आता है मोनोग्राफ। मोनोग्राफ क्या होता है कि हमें एक टैक्सोन का, एक पर्टिकुलर टैक्सोन का इंफॉर्मेशन देता है मोनोग्राफ। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ Facebook और व्हाट्सएप ग्रुप में। और आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं INSTAGRAM और FACEBOOK पर। आप हमें गूगल सर्च भी कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट है neetncertpcb dot com.